Hello my dear students, once again welcome you to my YouTube channel Mansoori English classes. Guys, आज आप सभी के लिए एक बेहतरीन ही खुशखबरी है और वो खुशखबरी है अबाउट स्पोकन इंग्लिश कोर्स। क्योंकि सारे बच्चे ये चाहते हैं कि मैं इंग्लिश बोलना सीखूं और मैं इंग्लिश बोलूं, बट गाइस कुछ बच्चे स्पोकन की वजह से, हिंदी मीडियम स्कूल्स की वजह से इंग्लिश नहीं बोल पाते हैं। सो गाइज, आज ये कोर्स सभी स्टूडेंट्स के लिए है जिनसे इंग्लिश नहीं बोलनी आती है। सो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए हम शुरू कर रहे हैं स्पोकन का basic English कोर्स, जिस कोर्स की मदद से आप आराम से कहीं भी इंग्लिश बोल सकते हैं, कैसे भी इंग्लिश सीख सकते हैं। सो गाइज, आज की वीडियो में हम कॉन्सेप्ट फर्स्ट आपको बताएंगे और वन बाय वन आपको सारे कॉन्सेप्ट आपको कराने वाले हैं और प्रैक्टिस भी आपको कराने वाले हैं। Firstly you have to watch my video and then write comment in comment box if you like my video. So if you are new on my channel, so don't forget to subscribe and follow me. So just come with me. So guys, आज कॉन्सेप्ट वन, हमारा कॉन्सेप्ट वन क्या है हम आपको बताने वाले हैं। So just we are talking about the concept number first. अब इस फर्स्ट कॉन्सेप्ट में हम आपको क्या सिखाएंगे, देखो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है क्या वह आपका भाई है। जस्ट अगर मैं आपसे बोलूं क्या आप इस बात को इंग्लिश में बोल सकते हैं? सो श्योरली कुछ बच्चे बोल सकते हैं और कुछ बच्चे नहीं बोल सकते। सो जिसको आता है तो वो तो बोल सकता है, जिसको नहीं आता है वो नहीं बोल सकता है। तो ये आप जिनसे नहीं आता है उन सभी के लिए आप बताइए इसको इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? आप बोलेंगे नहीं बोलेंगे ना, बताने वाला हूं, देखो आराम से। आपको सबसे पहले यूज करना है इज। क्या यूज करेंगे? इज। फिर उसके बाद आप यूज कर देंगे दैट और यहां पर यूज कर देंगे योर। तो आपको बोलना है is that your. और मान लीजिए आप जिस पर्सन के बारे में पूछ रहे हैं ना, तो वही पर्सन आपको यहां पर लिख देना, या फिर जिस चीज के बारे में आप पूछ रहे हैं ना वही चीज यहां पर लिख देनी है। जस्ट अगर आप बोले क्या वह आपका भाई है, अब आप भाई के बारे में पूछ रहे हैं ना, क्या वह आपका भाई है, सो भाई के बारे में पूछ रहे हैं तो हम क्या बोलेंगे यहाँ पर? भाई, is that your brother. इसी तरीके से अगर मैं क्वेश्चन करूं क्या वह आपकी बहन है, सो यहां पर बहन आई ना, तो आप यहां पर भी बहन करेंगे। क्या बोलेंगे? Is that your sister, is that your sister. बस आराम से बना सकते हैं। जस्ट अगर मैं आपसे बोलूं क्या वह आपका घर है, या यहां पर तुम्हारा भी बोल सकता हूं, क्या वह तुम्हारा घर है, तो just you have to speak is that your home. इसी तरीके से अगर मैं बोलूं क्या वह तुम्हारी किताब है, तो आप कैसे बोलेंगे? Is that your book. आप बहुत सारे सेंटेंसेस इंग्लिश में बोल सकते हैं इसकी मदद से। जैसे आप बोल सकते हैं कि क्या वह तुम्हारा घर है, तो आप बोलेंगे is that your home.
अगर मैं आपसे बोलूं क्या वह आपका दोस्त है, तो आप बोलेंगे is that your friend, is that your friend. अगर ऐसी मैं बोलूं क्या वह आपका मोबाइल है, तो आप बोलेंगे is that your mobile. अगर ऐसे मैं बोलूं क्या वह तुम्हारा घर है, is that your home. अगर मैं बोलूं क्या वह तुम्हारी पेन है, is that your pen. क्या वह तुम्हारी कार है, is that your car. क्या वह तुम्हारा भाई है, is that your brother. क्या वह तुम्हारे पापा हैं, is that your father. क्या वह तुम्हारी मॉम है, is that your mom. क्या वह आपका दोस्त है, is that your friend. क्या वह आपका कमरा है, is that your room. क्या वह आपकी पेन है, is that your pen. So just guys, इसी पर आप बहुत सारे सेंटेंसेस इंग्लिश में बोल सकते हैं। जस्ट आप जिस बारे में पूछ रहे हैं वो आपको यहाँ पर ऐड कर देना है और आप आराम से बोल सकते हैं। अब ये बताइए आप बोल सकते हैं या नहीं। सो एक मेरा क्वेश्चन आपको बता रहे हैं, जल्दी से वॉच। देखो आप कैसे करेंगे, आप बोलेंगे सबसे पहले यस। क्या बोलेंगे? यस। और उसके बाद बोलेंगे that is my. पर ये बोलना कब है, ऐसा थोड़ी नहीं कि कभी भी बोल दे। मान लीजिए अगर वो बोला कि क्या वह तुम्हारा भाई है, अगर मान लीजिए आपका भाई है तो आप बोलेंगे यस, हाँ भाई मेरा भाई है वो। तो आपको तब बोलना अगर वो चीज आपकी है तो आप बोलेंगे यस that is my, और यहां पर ऐड कर देंगे ब्रदर। इसका मतलब हो गया हाँ वो मेरा भाई है, yes that is my brother. अगर आपसे किसी ने इसी तरीके से क्वेश्चन करा is that your house, अगर उसने बोला is that your house, तो आप आंसर देंगे yes that is my house. अगर इसी तरीके से किसी ने क्वेश्चन करा is that your dog, तो आंसर बोलेंगे yes that is my dog. अगर इसी तरीके से किसी ने क्वेश्चन करा is that your fan, तो आंसर हम देंगे yes that is my fan. So मान लीजिए आपको वही क्वेश्चन रिप्लाई करना है, जो उसने क्वेश्चन पूछा है वही आपको आंसर में देना है। सो जस्ट अगर उसने ब्रदर बोला है तो आप ब्रदर बोलेंगे, उसने सिस्टर बोला है तो आप भी सिस्टर बोलेंगे, और ये यहां तक सेम रहेगा, ठीक है। सो इसके बाद अगर मान लीजिए आपको ये थोड़ी नहीं कि आपकी चीज हो सकती है, नहीं भी तो हो सकती है, तो आपको आंसर कैसे देना है, तो आप बोलेंगे no that is not my. अब यहां पर फिर बोलना है no that is not my. अगर मान लीजिए नहीं है तब बोलेंगे। अगर मैंने आपसे पूछा क्या भाई तुम्हारा भाई है, अब मान लो भाई नहीं हुआ तो ये तो नहीं कि यस बोल देंगे, अब नो ही तो बोलेंगे, तो आप नो वाला फिर बोलेंगे no that is not my, और यहां पर ऐड कर देंगे ब्रदर।
ठीक है। इसी तरीके से अगर उसने पूछा is that your mobile, अगर आपका मोबाइल है तो आपका आंसर होगा yes that is my mobile, और नहीं है तो no that is not my mobile. इसी तरीके से अगर उसने पूछा is that your blaze, तो आपका आंसर होगा yes that is my blaze, अगर नहीं है तो no that is not my blaze. तो आप इस तरीके से आंसर आराम से क्वेश्चन और आंसर दोनों दे सकते हैं और किसी से भी पूछ सकते हैं। तो जस्ट तुम्हें इस पर प्रैक्टिस करनी है खुद से। अब आप किसी से भी जाके बोल सकते हैं why is that your brother, is that your teacher, is that your school, is that your sofa, is that your chair, is that your brother. So lots of question you can ask by force of this concept. Suppose that आप इस कॉन्सेप्ट को प्रैक्टिस करते हैं घर पर तो आप बहुत सारे कॉन्सेप्ट आराम से क्लियर कर सकते हैं जो आपको नहीं आते। मान लीजिए इस तरह की बातें जितनी भी हैं आप इस कॉन्सेप्ट की मदद से बोल सकते हैं, ठीक है ना। सो आराम से आप बोल सकते हैं, बोल सकते हैं नहीं बोल सकते। सो आपको क्या करना है, इसकी प्रैक्टिस करनी है घर पर। और गाइज अगर ये आपको अच्छा लगा हो सो प्लीज कमेंट में लिखना ना भूलें, जल्दी से कमेंट में लिखकर बता दीजिए कि हाँ इसी तरह की और भी वीडियो हमको चाहिए। सो ये हमारा फर्स्ट कॉन्सेप्ट है। कॉन्सेप्ट सेकेंड हम धीरे धीरे आपको एडवांस कॉन्सेप्ट भी बताने वाले हैं, क्योंकि कुछ बच्चे समझ रहे होंगे कि सर ये तो बहुत ही छोटी सी बेसिक जानकारी है, सभी लोग जानते हैं। जस्ट मुझे मालूम है कि ये बेसिक है और सभी लोग जानते हैं, बट ये हमारी पहली वीडियो है, पहला कॉन्सेप्ट है, तो पहले कॉन्सेप्ट से तो भाई शुरू से तो स्टार्टिंग करेंगे तो छोटा ही बताएंगे ना, जस्ट हम एडवांस पर थोड़ा नहीं चले जाएंगे और जस्ट हमें धीरे धीरे सीखना है ना। सो पहला कॉन्सेप्ट तो हमारा छोटा ही रहेगा क्योंकि हम बिल्कुल स्टार्ट जीरो से कर रहे हैं। जिसे बिल्कुल इंग्लिश नहीं आती ना उसके लिए भी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो आराम से इससे इंग्लिश सीख सकता है। सो गाइज जस्ट इसको वॉच करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल पर नए हैं सो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।